नमस्कार और स्वागत है फिर से आप सभी आंगनबाड़ी बहनों का हमारी एक और इंफॉर्मेटिव वीडियो में। बहनों, आप सभी को पता होगा कि आंगनबाड़ी केंद्र में जो बच्चे पढ़ने आते हैं, उनके लिए पोषण ट्रैकर एप्लीकेशन में उपस्थिति बनाने के लिए ऑप्शन दिया जाता था। यानी सेविकाओं के द्वारा जितने बच्चे आंगनबाड़ी केंद्र पर उपस्थित रहते थे, वो उनका जो हाजिरी है, अटेंडेंस है, पोषण ट्रैकर के माध्यम से बनाती थी। लेकिन अब इस नए अपडेट के बाद आंगनबाड़ी केंद्रों के जो भी बच्चे होंगे, उनका फेस डिटेक्ट करके, यानी फेस रिकॉग्नाइज करके, उनका सिस्टम के द्वारा ही उनका अटेंडेंस बनेगा। यानी जितने बच्चे आंगनबाड़ी केंद्र पे आएँगे, उनकी फ़ोटोज़ के साथ ही उनका यहाँ पे जो उपस्थिति दर्ज होगा और उसके साथ ही अगला काम यहाँ पे हो सकता है। इसके अंतर्गत आंगनबाड़ी सेविकाओं को किस प्रकार से काम करना होगा, ये जो फेस डिटेक्ट का नया ऑप्शन लाया गया है, किस ऐप में लाया गया है, कैसे काम करना होगा और किन किन आंगनबाड़ी केंद्रों पर इसको दिया गया है, उसके बारे में समझेंगे। तो वीडियो को पूरा अंत तक ज़रूर देखिएगा और साथ ही साथ इस वीडियो को अपने सभी आंगनबाड़ी ग्रुप्स में शेयर कर दीजिएगा। तो देखिए, इस प्रकार से चेहरे की पहचान करके लगेगी आंगनबाड़ी केंद्र में बच्चों की उपस्थिति। हमने बताया कि फेस का स्कैन करके आंगनबाड़ी केंद्र में बच्चों की उपस्थिति, बच्चों का अटेंडेंस दर्ज होने वाला है और ये न्यूज़ है जो आंगनबाड़ी बहनों के लिए यहाँ पे दिया गया है। दिया गया है आंगनबाड़ी केंद्रों में फर्जी तरीके से पंजीकृत किए गए बच्चों को अब पोल खुलने वाला है। यानी बहुत सारी ऐसी सेविकाएँ बहनें होती हैं जिन्होंने गलत तरीके से बच्चों की पंजीकरण किया होता है, बच्चों का रजिस्ट्रेशन किया होता है और वो अधिक बच्चों का लाभ, अधिक बच्चों का पैसा जो है ले लेती हैं, ड्रेस का पैसा हो, पोशाक का पैसा हो या जो भी चीज़ हो आंगनबाड़ी केंद्र में जो बच्चों को मिलने वाली होती है। तो वही दिया गया है कि फर्जी तरीके से पंजीकृत किए गए जितने बच्चे होंगे अब उनका पोल खुलने वाला है, क्योंकि प्रदेश में अब बाल विकास विभाग की किसी तरीके से फर्जी बच्चों को पंजीकृत नहीं किया जा सकेगा, इसलिए शासन द्वारा एक अगली पहल जारी की गई है। पहल किस प्रकार से उसके बारे में यहाँ पर समझते हैं। दिया गया जिले में आंगनबाड़ी केंद्र में पंजीकृत बच्चों की उपस्थिति फेस रिकॉग्नाइजिंग सिस्टम यानी चेहरे की पहचान प्रणाली के आधार पर की जाएगी। ऑनलाइन बच्चों की हाजिरी ही इन बच्चों का लाभार्थी का आधार होगा। यानी अब से आंगनबाड़ी केंद्रों पर जितने बच्चे आएँगे उनका पहचान किया जाएगा फोटो के अनुसार जो आंगनबाड़ी केंद्र में उपस्थित रजिस्ट्रेशन जितने भी लाभार्थी होंगे या जितने भी बच्चे होंगे। और आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों के मोबाइल में ये पोषण ट्रैकर ऐप से उपस्थिति दर्ज होने वाले बच्चों को आंगनबाड़ी केंद्र की योजना का लाभ मिल सकेगा। यानी अब पोषण ट्रैकर से इस ऑप्शन को हटाकर नया एप्लीकेशन में लाया जाएगा, जिससे सिर्फ बच्चों की हाजिरी बनेगी और इसके अनुसार पोषण ट्रैकर के माध्यम से आपको जो भी लाभार्थी को देने के लिए आंकड़े होंगे या जो भी सामग्री होगी वो वितरण होने वाला है। आंकड़ों के मुताबिक वर्तमान समय में जनपद संचालित में कुल छब्बीस सौ अड़सठ आंगनबाड़ी केंद्रों में छब्बीस हज़ार आठ सौ इकसठ पंजीकृत बच्चे हैं, लेकिन शिकायत के आधार पर सभी बच्चों का राशन नहीं मिल रहा है। साथ ही साथ केंद्र पर पंजीकृत बच्चों की संख्या और निरीक्षण पाए जाने वाले बच्चों की संख्या में बड़ा अंतर निकलता है, जिसको देखते हुए बाल विकास एवं पुष्टाहार विभाग के अधिकारियों द्वारा इस समस्या को खत्म करने के लिए कार्रवाई शुरू कर दी गई है, जिसके ऊपर यहाँ पे काम होने वाला है।
ये देखिए इसलिए किया गया है आंगनबाड़ी बहनों के लिए कि बहुत सारी सेविकाएँ बहनें ऐसी हैं जो अधिक बच्चों का नामांकन करके गलत गलत तरीके से उन बच्चों का राशन, पैसा या जो भी चीज़ है वो हड़प लेती हैं और ले लेती हैं। इसीलिए इसको ठीक करने के लिए इसमें बच्चों की जो गुंजाइश है उसको करने के लिए बच्चों को लाभ मिल सके, इसीलिए यहाँ पे जो ऐप है लाया गया है, जिसके अंतर्गत बच्चों के फेस के बाद ही उनका डाटा रिकॉग्नाइज होगा और उनका आधार कार्ड के अनुसार ही पोषण ट्रैकर से उनका राशन या जो भी पोषाहार मिलता होगा वो दिया जाएगा। शासन द्वारा शुरू किया जा रहा है यह फेस रिकॉग्नाइजिंग सिस्टम आंगनबाड़ी केंद्र पर बच्चों की उपस्थिति दर्ज करेगा। यानी जो रिकॉग्नाइजिंग सिस्टम है आंगनबाड़ी केंद्र पे हो रहा है, ये बच्चों की फेस को स्कैन करेगा, दर्ज करेगा। शासन का मानना है कि ऑनलाइन हाजिरी से केंद्र में पंजीकृत बच्चों की उपस्थिति ज़्यादा बढ़ेगी, साथ ही केंद्र में प्राप्त लाभार्थियों का योजना का लाभ मिल सकेगा और साथ ही साथ फर्जी लाभार्थियों का पोल खुलेगा और राशन की चोरी पर भी यहाँ पे रोक लग सकेगा। इस प्रकार से यहाँ पे जो पूरा निर्देश दिया गया है। अब बहुत सी आंगनबाड़ी बहनों का प्रश्न हुआ कि चेहरे की पहचान क्या है, यानी चेहरे की पहचान पहचान किस प्रकार से होने वाली है। तो इसके लिए भी यहाँ पे अलग टॉपिक से दे दिया गया है, जिसके लिए आप सभी को बारे बारे से समझा देते हैं। दिया गया है किसी व्यक्ति के चेहरे का उपयोग करके उसकी पहचान या पुष्टि करने का तरीका ही चेहरे का पहचान कहलाता है एवं प्रणाली का फोटो, वीडियो या वास्तविक समय में लोगों को पहचान करने के लिए इसका उपयोग किया जाएगा। चेहरे की पहचान बायोमेट्रिक सुरक्षा के श्रेणी में अंतर्गत आता है और बायोमेट्रिक सर्टिफिकेट एवं इसकी आवाज़ पहचान, फिंगरप्रिंट पहचान और रेटिंग पहचान के अंतर्गत ही होता है। यानी जिस प्रकार से आप सभी आंगनबाड़ी बहनों द्वारा कभी न कभी आधार कार्ड बनवाई होंगी तो आपको पता लगता होगा कि उसमें फिंगरप्रिंट भी लगता है। वही यहाँ पे दिया गया है कि अब से जो भी बच्चे आंगनबाड़ी केंद्र पे आएँगे उनको राशन दिया जाएगा। तो सबसे पहले तो उनको देखा जाएगा कि क्या वो केंद्र पढ़ने आते थे, उनका आधार कार्ड मैच कर रहा है, आधार कार्ड के अनुसार उनका फेस मैच कर रहा है या नहीं कर रहा है, वही यहाँ पे दिया गया है। फिर अंतिम में आंगनबाड़ी बहनों के लिए इस प्रकार से दिया गया है कि जिला कार्यक्रम अधिकारी द्वारा कहना है कि शासन ने निर्देश पर जिले के आंगनबाड़ी केंद्रों पर फेस रिकॉग्नाइजिंग सिस्टम लागू हो जाने के लिए कह रहे हैं, जिससे अब पढ़ने वाले बच्चों की हाजिरी और लाभार्थी की पहचान होगी। इसलिए सभी डीपीओ को आवश्यक निर्देश दी जा रही है। यानी अब डीपीओ को निर्देश मिल चुका है जिसके अंतर्गत जिले में जितने भी आंगनबाड़ी केंद्र होंगे उन सभी सेविकाओं को उन सभी आंगनबाड़ी केंद्रों पे इस सिस्टम को लगाया जाएगा, जिससे बच्चों की पहचान हो सकेगी और उनको अच्छी शिक्षा एवं जो भी उनका पोषाहार है वो उनको ढंग से मिल सकेगा। तो आप सभी सेविकाएं बने कमेंट जरूर कीजिएगा कि ये फेस रिकॉग्नाइजिंग सिस्टम जो आंगनबाड़ी केंद्रों पर लगाए जाने के लिए बोला जा रहा है, क्या यह अच्छा है बच्चों के लिए या इससे आंगनबाड़ी बहनों को प्रॉब्लम हो सकती है। साथ ही साथ लेकिन ये भी सही बात दिया गया है कि जो आंगनबाड़ी सेविकाएं बहनें पैसे खा जाती हैं या ड्रेस का पैसा हो, पोशाक का पैसा हो, या बहुत चीज़ ऐसे हैं जो आंगनबाड़ी केंद्र में बच्चों के लिए आते हैं लेकिन कभी उनके पास पहुंच ही नहीं पाते हैं, उनके लिए ये यहाँ पे कदम उठाया गया है और उनको यहाँ पे अच्छा सबक मिल सकता है।
आप इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा जिससे सभी आंगनबाड़ी बहनों को इसके बारे में जानकारी मिल सके और साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आगे की और भी इंफॉर्मेटिव जानकारी जो आंगनबाड़ी से रिलेटेड हो वो भी मिल सके। इस वीडियो में इतना ही, हम फिर से जरूर मिलेंगे एक और नई और बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।